इंडियन यूट्यूबर गौरव चौधरी उर्फ टेक्निकल गुरूजी हमेशा से मॉबाइल फोन के बारे में तक्निकी जानकारी देते हैं जिसे यूवा वर्ग सुनता है और सहचता से विश्वाश करता है हाल ही में सैंसंग गलेक्सी M सीरीज के लौँच इवेंट में टेक्निकल गुरूजी ने सैंसंग गलेक्सी M20 के अन्बॉक्सिंग के एवं फोन की भरपूर तारिफ की इस Galaxy M series के launch पर Xiaomi company के global vice president Manu Kumar Jain ने tweet कर कहा की उतपाद के launch event में tech bloggers का दिखना एवं उतपाद की तारीफ करना गलत है और हम इसे निश्पक्ष मीडिया नहीं कह सकते Manu Kumar Jain के tweet से रुष्ट होकर technical guru जी ने अपने youtube channel पर एक video बनाई जिसमें उन्होंने Xiaomi के Redmi Note 7 Pro का post-mortem चालू कर दिया company द्वारा किये गए मजबूत phone के दावे को जूठा बताने का असफल प्रयास किया वीडियो में technical guru जी ने दोनों हाथों से ताकत लगा कर phone को तोड़ा और कहा कि Xiaomi से यह उमीद नहीं थी कि वह इतना कमजोर phone निकालेगी यह कहकर technical guru जी ने युवा वर्ग को सुन्देश दे डाला कि Redmi Note 7 Pro एक कमजोर phone है और Xiaomi अपने mobile को मजबूत phone कहकर जूठा प्रचार कर रही है कुछ वर्ष पहले technical guru जी ने एक वीडियो में बताया था कि हर company अपने phone को पूरी तरह चेक करके market में लाती है और किसी भी phone को तोड़ने के इरादे से अगर अधिक बल लगाया जाये तो किसी भी phone को आसानी से तोड़ा जा सकता है तो सुझे कोई भी YouTuber चाहे मैं खोदेगर यह टेस्ट करूँगा तो वह ऐसा टेस्ट क्यों करूँगा या कोई भी ऐसा टेस्ट क्यों करता है पर प्रतिस्वर्धा में दूसरी कमपनी के प्रोड़क्ट को उठा कर इस तरह का प्रदर्शन करना और दूसरी कमपनी को जूठा साबित करने का प्रयास करना उचित नहीं इस उब्भोक्ताओं के युग में सभी को यह अधिकार है कि वह अपने प्रोडक्ट का प्रचार करें इसे स्वस्त वेवसाय कहते हैं पर किसी अन्य की बुराई करें तो यह बिमार वेवसाय के श्रेणी में गिना जाएगा